हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका engineers wallah पे और एक बार फिर हम बात करेंगे आपके फेवरेट जीके और जीएस के टॉपिक की, that is current affairs. दोस्तों आज का सेशन इस सीरीज का आखिरी सेशन होगा और उसका सिंपल रीजन है कि आपका एग्जाम बहुत पास आ चुका है, तो अब कुछ भी नया पढ़ने से कुछ खास आपको फायदा नहीं होगा, क्योंकि हम एक सीरीज में सेशंस को ले रहे थे इसलिए आज हमने सेशन ले लिया, बट कल से आपका ये सेशन नहीं होगा। टोटल हमने इसमें लगभग पाँच सेशंस कंप्लीट किए हैं और I hope कि लगभग टू फिफ्टी के आसपास क्वेश्चंस हमने कंप्लीट किए हैं और ये क्वेश्चंस ज़्यादातर क्वेश्चंस जो हमने पहले सेशन लिए हैं उनसे अलग हैं। तो आप मान सकते हैं, अगर आप मोटा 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 एक अंदाज़ा लें, अगर एक ब्रॉड अप्रॉक्सीमेशन करें तो आप ये कह सकते हैं कि लगभग लगभग हमने इन सारे सेशंस में लगभग लगभग एक हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चंस को हमने टच किया है। और मुझे लगता है कि अगर आप इन क्वेश्चंस को अच्छे से करेंगे, रिवीजन करेंगे, जो भी आपके पास बचा हुआ समय है, डेफिनेटली आपको एग्जाम में काफ़ी कुछ एडवांटेज इससे मिलने वाला है। तो एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, ऑडियो विजुअल सब क्लियर है। Very good evening, a warm welcome to all of you, welcome to the session दोस्तों। I hope कि आप सब अच्छे से होंगे। किसी भी बच्चे के दिमाग में डिप्रेशन, नेगेटिविटी, डीमोटिवेशन जैसी कोई बात नहीं होगी। देखो, जब मैं बीटेक के टाइम पर जब हम लोग तैयारी करते थे तो हमारे सेमेस्टर एग्जाम से पहले एक छोटी सी एक बुकलेट आती थी, उसका नाम होता था केपीएच। तो मैं उसका कोई पब्लिकेशन नहीं कर रहा हूँ, बट उसमें एक लाइन लिखी होती थी एग्जाम से पहले, और वो लाइन ऐसी थी जो मैं अब उसकी वैल्यू समझ पा रहा हूँ। उसमें लिखा रहता था कि आप तनाव या चिंता कैसी, जो तैयारी करनी थी आप कर चुके। और ये बिल्कुल सही बात है। एग्जाम से पहले अब आपने जो तैयारी करनी थी, अब आप एक दिन में कुछ चेंज नहीं कर सकते, तो जो आपने तैयारी करी है वो आपकी आपके पास है, उसको आपको मार्क्स में कन्वर्ट करना है। एग्जाम में किस तरीके से आप अच्छे से अच्छा उसमें परफॉर्म कर सकते हैं, ये आपको सोचना है। हर समय पॉजिटिव रहना है, अपने आप को कंसोलिडेट करना है, फिजिकली, मेंटली या हर तरीके से अपने आप को बिल्कुल एग्जाम मोड में रखना है, जिससे कि जब वो दो घंटे का समय आए तो आप अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दे सकें। चलिए, सब कुछ बढ़िया है, सब क्लियर है। चलिए सेशन को शुरुआत करते हैं। तो हम क्या करने जा रहे हैं, एक बार फिर हम जनवरी से सितंबर 2023 का current affairs करेंगे। आज के सेशन में भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस हम टेकअप करेंगे और हम बात कर रहे हैं आपके AE JE current affairs की। आज का टारगेट क्या है, आज हम क्या अचीव करने वाले हैं, तो हम एक बार फिर बात करेंगे most expected questions of current affairs. पहला क्वेश्चन आपके सामने है, मैं आपको 30 सेकंड का समय देता हूं। आपका समय बहुत इंपॉर्टेंट है इस समय, इसलिए हम जल्दी जल्दी करेंगे। आज लास्ट सेशन है निक, क्योंकि एग्जाम बहुत पास है। क्वेश्चन को जल्दी से पढ़िएगा और 30 सेकंड के अंदर आपको इसको कमेंट सेक्शन में आंसर देना है। Which country will host an oil and gas conference from June 19 to 23? 19 जून से 23 जून के बीच में किस देश में ऑयल एंड गैस की एक कॉन्फ्रेंस हुई है और जिसका मेन उद्देश्य ये था कि कई सारी एनर्जी कंपनीज को अट्रैक्ट किया जाए, स्पेशली फ्रॉम इंडिया।
कौन सा देश है जिसने विशेष रूप से भारत से ऊर्जा निगम को आकर्षित करने की उम्मीद में 19 से 23 जून तक तेल और गैस के सम्मेलन की मेजबानी करी? क्योंकि अब तो ये हो चुका है। What is the correct answer? The correct answer is D, Suriname. Suriname एक ऐसा देश है जहां पर रिसेंटली अभी कुछ समय पहले ही ऑयल के काफी सारे रिजर्व मिले हैं। काफी बच्चों ने इसका आंसर गलत दिया, ठीक है। और ये साउथ अमेरिका में ये देश है। This country is in South America. Suriname is hosting an oil and gas conference तेरह से सॉरी उन्नीस से तेईस जून के बीच में। और इसका जो मेन एम है पर्टिकुलरली फ्रॉम इंडिया से कि जो एनर्जी कंपनीज हैं वो अट्रैक्ट हों, वो वहाँ से कुछ ना कुछ बिजनेस लेकर आए। और इस देश में सूरीनेम में रिसेंटली कई सारे ऑयल रिजर्व पाए गए हैं, लगभग लगभग जिनका अमाउंट है तीन से चार बिलियन बैरल का। तो भारत के लिए ये एक खुशखबरी हो सकती है जहां तक भारत के ऑयल डिमांड की बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए चलते हैं। तीस सेकेंड आपके पास। टाटा कंसल्टेंसी के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ये क्वेश्चन आने की आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा संभावना है। लगभग लगभग मेरे हिसाब से सौ प्रतिशत आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिलेगा। Who has been appointed as the new CEO of Tata Consultancy Services? TCS के नए सीईओ के रूप में किसको रिसेंटली नियुक्त किया गया है? What is the correct answer? The correct answer is D, that is K Keerthivasan. K Keerthivasan. कितने लोगों ने सही? तीस प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया, ठीक है। ये किसको रिप्लेस करेंगे? ये मिस्टर राजेश गोपीनाथ गोपीनाथन को रिप्लेस करेंगे, ठीक है। जून फर्स्ट जून 2023 से, फर्स्ट जून 2023 से ये रिप्लेस करेंगे। किसको रिप्लेस करेंगे? मिस्टर राजेश गोपीनाथन को, और इनका नाम है के कीर्तिवसन। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, टीसीएस के नए सीईओ के कीर्तिवसन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पूछ रहा है उत्तराखंड के उत्तरकाशी के हिमालयी क्षेत्र में उन्नत पर्वतारोहण पाठ्यक्रम पूरा करने वाली भारत की पहली महिला एनसीसी कैडेट कौन बन गई हैं? Who has become the first female NCC cadet? First female, देखो एक तो फीमेल और दूसरा पहला, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। In India to complete the advance mountaineering course in Himalayan region of Uttarkashi in Uttarakhand. What is the correct answer?
The correct answer is Shalini Singh. ये लखनऊ की हैं, ये लखनऊ की हैं शालिनी सिंह, और ये पहली महिला एनसीसी कैडेट हैं जिन्होंने इस ट्रेनिंग को कंप्लीट किया है। शालिनी सिंह उत्तर प्रदेश के राजधानी लखनऊ से ये आती हैं। 14% लोगों ने इसका सही आंसर किया। ठीक है, he is the first female cadet. ये 20 साल की हैं और उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ से आती हैं। इन्होंने लगभग लगभग 15,400 फुट की ऊंचाई में जो पीक है Dring valley in Uttarkashi, Dring valley Uttarkashi, इसको याद रखिएगा, ये नाम भी पूछ सकता है, Dring valley in Uttarkashi district of Uttarakhand, जिसमें इन्होंने माउंटेनियरिंग करी। यार कल भी तुमने यही क्वेश्चन पूछा था, आज भी यही क्वेश्चन पूछ रहे हो। नाम बादशाह है, बादशाह किसी पे डिपेंडेंट थोड़ी रहता है, बादशाह ढूंढ लेता है चीजों को। लेकिन मैं फिर भी बता देता हूं, मेरे पर्सनल टेलीग्राम चैनल और engineers wallah के टेलीग्राम चैनल पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। आशुतोष सर pw के नाम से आप क्लास के बाद इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, क्लास के बाद आपको मिल जाएगा। ठीक है, समद आयुब कह रहे हैं कि वॉइस धीमी, अच्छा सा ईयरफोन खरीदो बेटा, अच्छा सा ईयरफोन खरीदो, चिल्ला चिल्ला के मैं बोल रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, जितने भी अपॉइंटमेंट वाले क्वेश्चन है वहां से एक ना एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में बना हुआ मिलेगा ही, कम से कम दो क्वेश्चन अपॉइंटमेंट पे आते हैं लगभग लगभग हर साल। Solar energy corporation of India limited के प्रबंधक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the managing director of the solar energy corporation of India limited? Solar energy corporation of India limited, ठीक है, किसको नियुक्त किया गया है? ऑब्वियसली किसी आईएएस ऑफिसर को ही नियुक्त किया जाएगा। The correct answer is Ajay Yadav. The correct answer is Ajay Yadav, C Ajay Yadav. 16% लोगों ने सही आंसर किया है। अजय यादव ये 2005 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं और ये बिहार कैडर के हैं, बिहार कैडर के हैं, 2005 बैच के आईएएस ऑफिसर, और रिसेंटली इन्होंने चार्ज लिया है managing director of solar energy corporation of India limited, जिसको शॉर्ट में एसईसीआई के नाम से भी बुलाया जाता है। Solar energy corporation of India limited, इसके ये मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं। इनका नाम है श्री अजय यादव, 2005 बैच के बिहार कैडर के आईएएस ऑफिसर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन शायद हमने कल किया था तो ये आपको याद होना चाहिए, इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन था। चलिए क्वेश्चन पूछ रहा है, नीदरलैंड के टिलबर्ग में टीम मीटिंग 2023 एथलेटिक्स मीट में महिलाओं की 100 मीटर की रेस जो बाधा दौड़ थी, ऑब्स्टेकल रेस है, उस स्पर्धा में किसने स्वर्ण पदक जीता? कल हमने इसकी बात करी थी, कल हमने खिलाड़ी का नाम बता दिया था और स्पोर्ट्स के बारे में पूछा था, तो आप शायद इसको रिलेट कर पा रहे होंगे। Who has bagged the gold medal in the women's 100 meter hurdle event in the Team Meeting 2023 athletics meet in Tilburg, Netherlands? Tilburg, Netherlands. The correct answer is B, ज्योति याराजी। नाम इंटरेस्टिंग है, इस वजह से आपको याद रहना चाहिए। ज्योति याराजी, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। 80% लोग इसीलिए इसका सही आंसर कर पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन 30 सेकंड के लिए। अहमदनगर जिले का नाम वीरांगना रानी अहिल्याबाई होलकर के नाम पर रखा जाएगा। ये अहमदनगर किस राज्य में स्थित है? अहमदनगर का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा जा रहा है? वीरांगना अहिल्याबाई होलकर के नाम से। Ahmednagar district will be named after warrior queen Ahilyabai Holkar. Ahmednagar district is of which state? ये किस राज्य में आता है? तो इस क्वेश्चन में अगर आपके पास कॉमन सेंस है तब भी आप इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते थे, भले ही आपको नहीं पता था, क्योंकि नाम से ही आप समझ सकते हैं अहिल्याबाई होलकर ये कहाँ को बिलोंग करती हैं, ये महाराष्ट्र को बिलोंग करती हैं। तो अहमदनगर कहाँ होगा? महाराष्ट्र में होगा। सही आंसर है डी। 50% लोगों ने इसका सही आंसर दिया। इस डिसीजन से फायदा क्या होगा? कई बार लोग पूछते हैं ना कि नाम बदलने से क्या फायदा होगा। तो बेसिकली अहमदनगर का नाम बदलकर अहिल्याबाई होलकर जी के नाम पर रखने से क्या होगा, जो वहां की लोकल कम्युनिटी है धनगर, जो धनगर कम्युनिटी है जो पॉपुलेशन में एक बड़ा हिस्सा रखती है, उसको एम्पावर करने के लिए ऐसा किया जा रहा है, क्योंकि लोग आइडेंटिटी से एसोसिएट करते हैं। मान लीजिए आपके घर के आसपास के कहीं किसी जिले से कोई बड़ा किसी पोस्ट पर निकल जाए, कोई महान बन जाए, कोई प्रसिद्ध हो जाए, तो आप उससे अपने आप को जोड़ पाते हैं, तो वहां से आपको प्रेरणा मिलती है, तो उसी लिए इसका नाम बदला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है, निम्नलिखित में से किस देश ने पुरुष जूनियर एशिया कप 2023 जीता है? Which of the following country has won men's junior Asia cup 2023? Men's junior Asia cup 2023, what is the correct answer? किस देश ने मेंस जूनियर 2023 जीता है रिसेंटली? तो इसका सही आंसर है इंडिया। रिसेंटली इंडिया की जो हॉकी की टीम है उसने पाकिस्तान को हराकर जो मेंस जूनियर एशिया कप 2023 है उसको जीता है। इसका सही आंसर है ए। 77% लोगों ने इसका सही आंसर दिया। Indian hockey team recorded a two to two to one win over Pakistan in the final of men's junior Asia Cup 2023 in Salalah, Oman. कहां पर हुआ था ये? ये एशिया कप हुआ था सलाह ओमन में और इंडिया ने पाकिस्तान को हराया। ठीक है, कुछ और डिटेल ले लेते हैं। इंडिया के जो टॉप स्कोरर थे उनका नाम है अरी अराईजीत सिंह, अराईजीत सिंह हुंडल। अराईजीत सिंह हुंडल ये इंडिया के टॉप स्कोरर थे men's junior Asia cup hockey match में। इन्होंने आठ गोल किए। This was India's fourth title at men's junior Asia cup, having won it previously in 2004, 8 and 15। इससे पहले 2004, 2008 और 2015 में भी भारत इस कप को जीत चुका है और 2023 में फिर पाकिस्तान को हरा के इंडिया ने ये कप जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस देश ने अपना पहला वाणिज्यिक ग्रेड उपग्रह लॉन्च किया है? Which of the following country has launched its first commercial grade satellite? किस देश ने अपना पहला commercial grade satellite recently launch किया है? The correct answer is, the correct answer is South Korea. A South Korea. The correct answer is A South Korea. सिर्फ पांच प्रतिशत लोगों ने इसका सही आंसर दिया। साउथ कोरिया ने रिसेंटली, दक्षिण कोरिया ने अपना पहला वाणिज्यिक grade commercial grade satellite launch किया है। कॉमर्शियल ग्रेड सैटेलाइट को दक्षिण कोरिया के गोहांग में नारो स्पेस सेंटर द्वारा लॉन्च किया गया है। कहां पर किया गया है? नारो स्पेस सेंटर, साउथ कोरिया में, गोहांग साउथ कोरिया में नारो स्पेस सेंटर है। और जिस रॉकेट से इसको लॉन्च किया गया उसका नाम है नूरी। नूरी लॉन्च रॉकेट से इसको लॉन्च किया गया। इंपॉर्टेंट है, इसमें से कोई भी जानकारी पूछी जा सकती है। इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो ये था to verify the imaging radar technology, radar technology की इमेजिंग को चेक करना and observing cosmic radiation in near earth orbit. Earth के पास की जो ऑर्बिट्स हैं उसमें जो कॉस्मिक रेडिएशंस आते हैं उन कॉस्मिक रेडिएशंस को स्टडी करना इसका उद्देश्य था। The main satellite called next generation small satellite two, इसका जो नाम था सैटेलाइट का वो था नेक्स्ट जनरेशन स्मॉल सैटेलाइट। तो इसमें तीन चार इंपॉर्टेंट बातें हैं जहां से क्वेश्चन बन सकता है। पहला, साउथ कोरिया ने किया था, कहां से किया था? नारो स्पेस सेंटर गोहांग से किया था। किस रॉकेट से किया था? नूरी रॉकेट से किया था। सैटेलाइट का नाम क्या था? जो मेन सैटेलाइट थी उसका नाम था next generation small satellite two. Next question, ring side नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of book title ring side? What is the correct answer? What is the correct answer? The correct answer is Doctor Vijay Darda. Doctor Vijay Darda. C is the correct answer. देखते हैं कितने लोगों ने सही आंसर दिया है।
चल जा भाई चल जा। 31% लोगों ने सिर्फ सही आंसर दिया है। रिसेंटली अभी कांग्रेस के जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है डॉक्टर शशि थरूर, इन्होंने रिंग साइड बुक को लॉन्च किया है। और ये किसने ये किताब लिखी है? डॉक्टर विजय दर्दा ने लिखी है। ये, ये भूतपूर्व मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रह चुके हैं डॉक्टर विजय दर्दा। और किस, अ, अ, चेयर, किस एडिटिंग ग्रुप के ये चेयरमैन है, उसका नाम है Lokmat media group editorial board chairman. ये लोकमत मीडिया ग्रुप के जो एडिटोरियल बोर्ड है उसके चेयरमैन भी हैं डॉक्टर विजय दर्दा। इसमें इन्होंने बेसिकली अपनी जो वीकली ये आर्टिकल्स लिखते थे 2011 से 16 के बीच में लोकमत मीडिया ग्रुप में ये जो आर्टिकल्स लिखते थे उन आर्टिकल्स का संग्रह है लोकमत मीडिया ग्रुप। इसका नाम याद रखिएगा, ये इसके चेयरमैन भी हैं, यहां से भी वो क्वेश्चन पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने 1972 की आरक्षण नीति की समीक्षा के लिए एक विशेषज्ञ समिति का गठन किया है? Which state government has set up an expert committee to review the 1972 reservation policy? अब ये क्वेश्चन भी अगर आप कॉमन सेंस है आपके पास तो वहां से आप इस क्वेश्चन को कर सकते थे, वहां से इस क्वेश्चन को आप बना सकते थे। मैंने आपको बताया कि नॉर्थ ईस्ट इस साल के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, डेफिनेटली वहां से क्वेश्चन बनेगा। तो इसका सही आंसर है Meghalaya. The correct answer is Meghalaya, D Meghalaya. Meghalaya में रिसेंटली सबने गलत आंसर दिया। 1972 की जो रिजर्वेशन पॉलिसी है उसको लेकर एक रिसेंटली एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई गई है और उसका जो है गठन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 30 सेकंड का समय आपके पास। 2023 से 27 तक 4 साल के वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन में 4 ईयर के टर्म के लिए किस नए अध्यक्ष को नियुक्त किया गया है? Who has been elected as the new president of World Meteorological Organization for a 4 year term from 2023 to 27? 4 साल के टर्म के लिए वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया है? और ये क्वेश्चन भी आने की संभावना लगभग लगभग 100% है आपके एग्जाम में, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। The correct answer is doctor Abdullah Al Mendes. Doctor Abdullah Al Mendes, नाम भी इंटरेस्टिंग है, आपको याद रहेगा। अब्दुल्ला अल मेंडस, लगभग 58% लोगों ने सही आंसर दिया। ये यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के एक बड़े ही फेमस मीटियोरोलॉजिस्ट हैं, यूएई से बिलोंग करते हैं, ठीक है। इन्होंने किसको रिप्लेस किया? इन्होंने प्रोफेसर गेरहार्ड एड्रियन को रिप्लेस किया है, जो जर्मनी मीटियोरोलॉजिकल सर्विसेज से आते हैं। तो जर्मनी के मिस्टर गेरहार्ड एड्रियन को इन्होंने रिप्लेस किया है और इनका नाम है डॉक्टर अब्दुल्ला अल मेंडस। ये वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के नए अध्यक्ष के पद पे चुने गए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि श्रीनगर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत इस शहर को किस वर्ष तक स्मार्ट सिटी का टैग मिल जाएगा? By which year the city will get the smart city tag under the Srinagar smart city project. इस क्वेश्चन को काफी लोग आंसर कर लेंगे, बट मैं आपको बताना चाहता हूं कि यहां पर जो हम बोलते हैं बार बार स्मार्ट स्मार्ट, इस स्मार्ट का मतलब क्या होता है? What is the meaning of this word smart? बहुत सारे लोग कहते हैं स्मार्टफोन, आपके हाथ में जो एंड्रॉयड फोन है उसको लोग बोलते हैं स्मार्टफोन। तो इस स्मार्ट का मतलब क्या होता है? स्मार्ट से क्या मतलब है? जब आप छोटे थे तो आपके घर वाले कहते होंगे कि मेरा बच्चा बहुत स्मार्ट है, तो उस स्मार्ट का इस स्मार्ट से कुछ लेना देना है। स्मार्ट का मतलब क्या है, एक्चुअल इसका सिग्निफिकेंस क्या है, इसको समझते हैं। स्मार्ट का मतलब होता है यूजर इंटरफेस। जैसे आपका मोबाइल है, उसको हम स्मार्ट क्यों बोल रहे हैं? आप अपने मोबाइल से अपने जीवन की काफी सारी जरूरतों को पूरा कर सकते हैं, सारे बैंकिंग के काम कर सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन का ट्रांसफर कर सकते हैं, डेटा का ट्रांसफर कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, वीडियो कॉल कर सकते हैं, वॉइस कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, बहुत सारे वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं, चीजों को पढ़ सकते हैं। आपके जीवन की हर एक जरूरत जो आप करना चाहते हैं, कर सकते हैं, वो आप अपने फोन के थ्रू कर सकते हैं, क्योंकि उसमें यूजर इंटरफेस है। तो ये जो स्मार्ट की हम बात करते हैं, इसी तरीके से हम स्मार्ट गवर्नेंस की भी बात करते हैं। स्मार्ट गवर्नेंस का भी मतलब क्या है? जहां पर यूटिलिटी इंटरफेस हो। जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर अभी सेशन में बैठे होंगे, हम स्मार्ट ग्रिड की बात करते हैं। स्मार्ट ग्रिड क्या है? ग्रिड आप समझते होंगे, जो पावर सिस्टम का पूरा नेटवर्क है उसको हम ग्रिड कहते हैं। उसमें स्मार्ट क्या है? उसमें यूजर इंटरफेस बढ़ जाता है। स्मार्ट मीटरिंग करते हैं हम, कस्टमर बता सकता है रियल लाइफ रियल टाइम में कि भैया मुझे इतने यूनिट बिजली चाहिए, उसी हिसाब से आप प्लानिंग कर सकते हैं। तो स्मार्ट का मतलब है जितना ज्यादा यूजर इंटरफेस होगा वो वो चीज, वो डिवाइस उतना ज्यादा स्मार्ट होगी। तो जब आप स्मार्ट सिटी की बात करते हैं तो स्मार्ट सिटी को आप ऐसे समझ सकते हैं कि वहां पर हर चीज यूजर इंटरफेस से होगी। जैसे मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं, मान लीजिए आप किसी आउटलेट पर जाते हैं, आप कुछ सामान खरीदते हैं, तो आप क्या करते हैं, आप जेब से पैसे निकालते हैं जो कन्वेंशनल तरीका है और सामान खरीदते हैं। बट अगर आप स्मार्ट सिटी की बात करेंगे तो वहां पर सब कुछ ऑटोमेटेड होगा। आप गए, आपने सामान लिया, वहां पर कुछ पेमेंट का होगा, आपने वो किया, टैग किया, और मिनिमम मिनिमम जहां पर ह्यूमन इंटरवेंशन, मतलब किसी दूसरे इंसान का इंटरवेंशन कम से कम हो, सिर्फ आप और उस यूटिलिटी के बीच में इंटरफेस हो रहा हो, उसको हम स्मार्ट बोलते हैं। I hope आप मेरी बात समझ रहे होंगे। तो श्रीनगर का जो स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट है, इसके हिसाब से किस वर्ष तक श्रीनगर को स्मार्ट सिटी का टैग मिल जाएगा? The correct answer is A, 2024, 2024 तक श्रीनगर को आप स्मार्ट सिटी कह सकते हैं। करेक्ट आंसर सिर्फ 7% लोगों ने दिया।
और लगभग लगभग मान के चलिए 125 नए प्रोजेक्ट लॉन्च किए जा रहे हैं, जिनकी लगभग लगभग जो कॉस्ट है वो 930 करोड़ के आसपास है। आप समझ सकते हैं श्रीनगर में बहुत सारा डेवलपमेंट होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन 30 सेकंड के लिए, निम्नलिखित में से किसने 2023 क्रिकेट विश्व कप में भारतीय क्रिकेट टीम का समर्थन करने के लिए जीतेंगे हम नामक अभियान शुरू किया है? Which of the following has launched a campaign called जीतेंगे हम? ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। जीतेंगे हम to support the Indian cricket team in 2023 cricket world cup. 2023 में जो क्रिकेट का वर्ल्ड कप होने वाला है उसमें इंडियन टीम को सपोर्ट करने के लिए किस संस्था ने जीतेंगे हम नामक कार्यक्रम या कैंपेन की शुरुआत करी है? The correct answer is B, Adani group. B Adani group. Recently अभी अदानी ग्रुप की बर्थडे थी, जिस दिन अदानी दिवस मनाया गया। 5% लोगों ने सही आंसर दिया, सबने गड़बड़ आंसर दिया। तो अदानी ग्रुप ने रिसेंटली अपना फाउंडेशन डे अभी रिसेंटली सेलिब्रेट किया था और इस फाउंडेशन डे के दिन इन्होंने क्या किया, 1983 में जब भारत ने पहला विश्व कप जीता था 1983 विश्व कप में, उसमें जो प्लेयर थे उनको सम्मान दिया। और इस दिन गौतम अदानी जी को का इकसठवां जन्मदिन भी था, 61 इयर्स के हो गए गौतम अदानी जी, और इन्होंने एक नई कैंपेन लॉन्च करी जीतेंगे हम, जिसके थ्रू ये इंडियन क्रिकेट टीम को सपोर्ट करना चाहते हैं, किसमें, जो विश्व कप होने वाला है 2023 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के पुलिस विभाग ने राज्य में अपराधियों और माफियाओं से निपटने के लिए ऑपरेशन कन्विक्शन शुरू किया है? ऑपरेशन कन्विक्शन शुरू किया है। Which state police department has launched operation conviction to combat the criminals and mafias in the state? बेटा पोल में आंसर नहीं देना है आपको, अपने यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में आंसर लिखना है, वहीं से हमारा जो पोल है, क्विज है, वो आंसर को पकड़ लेगा। ये लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, वो सिर्फ pw के पास है और वहीं से आपको अपने भविष्य के बारे में पता चल जाएगा। The correct answer is Uttar Pradesh. The correct answer is A, Uttar Pradesh. 88% लोगों ने सही आंसर दिया, इसका मतलब आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं, आपकी तैयारी अच्छी है, खुश हो जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन 30 सेकेंड में, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं, ये क्वेश्चन हम पहले कभी कर चुके हैं, तो ये शायद कुछ क्वेश्चन आप रिलेट कर पाएंगे। भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में निम्नलिखित में से किस सहकारी बैंक का बैंकिंग लाइसेंस कैंसिल किया? एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन हम कर चुके हैं, लैंग्वेज अलग थी बट एग्जैक्टली लगभग लगभग सेम क्वेश्चन हम कर चुके हैं।
किस सहकारी बैंक का बैंकिंग लाइसेंस रिसेंटली आरबीआई ने रद्द कर दिया है? The Reserve Bank of India has recently cancelled the banking licence of which of the following cooperative bank. Cooperative bank क्या होता है? पढ़ा है हमने इकोनॉमी में, कोऑपरेटिव बैंक क्या होता है। देखो, कोई भी कोऑपरेटिव बैंक को छोड़ दो, कोई भी जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है, कोई भी जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है वो किसी अन्य ऑर्गेनाइजेशन से अलग क्यों होती है? इसका हिंदी में नाम होता है सहकारी। सहकारी तो आप नाम से ही समझ सकते हैं, सहकारी मतलब साथ साथ करना। साथ साथ करने का मतलब क्या है कि मान लो कोई ऑर्गेनाइजेशन किसी एक इंडिविजुअल के नाम पर नहीं है बट एक ग्रुप ऑफ पीपल के नाम पर है, तो उसमें जो लाभ होगा या हानि होगी वो बराबर बराबर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। ऐसी सोसाइटीज को, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को हम सहकारी ऑर्गेनाइजेशन या कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशंस बोलते हैं। तो जो बैंक होते हैं कोऑपरेटिव, उनको हम इस श्रेणी में रखते हैं। The correct answer is Mahalakshmi cooperative bank. Mahalakshmi cooperative bank का लाइसेंस रिसेंटली आरबीआई ने रद्द कर दिया है। देखते हैं कितने लोगों ने, पिचासी प्रतिशत लोग इसीलिए सही आंसर दे पाए। ये कर्नाटक में बेस्ड है, कर्नाटक में ये बैंक, कोऑपरेटिव बैंक बेस्ड है, महालक्ष्मी कोऑपरेटिव बैंक। और आरबीआई का जो एक्ट है सेक्शन फाइव बी, उसके आधार पर इसका बैंकिंग लाइसेंस रद्द कर दिया गया है और अब ये नॉन मेंबर से डिपॉजिट नहीं ले सकता है। ये एक, ये एक नॉन बैंकिंग ऑर्गेनाइजेशन की तरह काम कर सकता है, बट ये बैंकिंग जो, अ, प्रोसीजर्स हैं उनको अब एग्जीक्यूट नहीं कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन तीस सेकंड के लिए, सैन्य अनुसंधान एवं विकास को बढ़ावा देने के उद्देश्य से किस संगठन ने अनुसंधान चिंतन शिविर का आयोजन किया है? Which organisation has organised an Anusandhan Chintan Shivir? Anusandhan Chintan Shivir with an aim to encourage military research and development. The correct answer is DRDO. The correct answer is DRDO. Common sense का क्वेश्चन था, अगर आप इसको थोड़ा सही से रीड करते तो आप इस क्वेश्चन को पकड़ लेते, क्योंकि देखो ये बात किसकी कर रहा है, ये बात कर रहा है मिलिट्री रिसर्च, मिलिट्री रिसर्च की बात कर रहा है, defence research and development organisation, नाम से ही पता चल रहा है डिफेंस से रिलेटेड है, मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन। और अनुसंधान, अनुसंधान मतलब किसकी बात कर रहा है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट की। तो यहां से आप रिलेट करके इसको पकड़ सकते थे डीआरडीओ को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन तीस सेकंड के लिए, भारत के लिए महत्वपूर्ण खनिज पर भारत की पहली रिपोर्ट का अनावरण किसने किया है? Who has unveiled India's first ever report of critical minerals? Total कितने क्रिटिकल मिनरल्स की लिस्ट आई है, ये हमने पहले कभी पढ़ा था, Total जो इंडिया में क्रिटिकल मिनरल्स हैं, क्रिटिकल मिनरल्स कौन से होते हैं? वो मिनरल्स जो रेयर होते हैं, जल्दी नहीं पाए जाते हैं और किसी न किसी स्ट्रेटेजिक मैन्युफैक्चरिंग में उनका यूज हो सकता है, जैसे डिफेंस में हो सकता है, सपोज न्यूक्लियर से रिलेटेड किसी टेक्नोलॉजी में हो सकता है या और किसी चीज में हो सकता है जो हमारी सेंसिटिव स्ट्रेटेजिक कहीं ना कहीं उसमें कुछ इंपॉर्टेंस हो। ठीक है, तो किसने किया है ये अनावरण? किसने किया होगा? मिनिस्टर ऑफ माइंस ने किया होगा। मिनिस्टर ऑफ माइंस कौन है? Pralhad Joshi. The correct answer is Pralhad Joshi. A Pralhad Joshi, minister of mines. 26% लोगों ने सिर्फ सही, देखो कॉमन सेंस नहीं यूज करोगे तो आंसर नहीं कर पाओगे। प्रहलाद जोशी हैं यूनियन मिनिस्टर ऑफ माइंस, इन्होंने इंडिया का पहला रिपोर्ट जो क्रिटिकल मिनरल्स के ऊपर है इसको पब्लिश किया है रिसेंटली। इसमें टोटल कितने मिनरल्स हैं? इसमें 30 क्रिटिकल मिनरल्स हैं, 30 क्रिटिकल मिनरल्स हैं और ये बहुत स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स में यूज होते हैं, जैसे डिफेंस हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, एनर्जी हो गया, फार्मास्यूटिकल्स हो गया, टेलीकॉम हो गया। चलिए 30 सेकंड के लिए नया question. Who has won Thailand Open 2023 women singles title? किसने अभी रिसेंटली थाईलैंड में कंडक्ट हुआ ओपन 2023 विमेन सिंगल टाइटल को जीता है? डेविल जी पूछ रहे हैं सर 2 महीने वाली क्लास, अब तो एग्जाम ही आगे बेटा, अब क्या क्लास लगी, अब क्लास वास खत्म, अब मोह माया से तुम लोग ऊपर उठ चुके हो, अब एग्जाम दो खुले मन से। अब एग्जाम के बाद आप बताना कि कैसा रहा आपका एग्जाम। फिर हम नेक्स्ट ईयर के लिए 2024 के लिए फिर से क्लासेस स्टार्ट करेंगे, ठीक है, फिर से हम क्लासेस स्टार्ट करेंगे 2024 के लिए। Who has won Thailand Open 2023 Women's Singles title? The correct answer is An Se Young. An Se Young ये कहाँ की है? बैंकॉक की है। ये वर्ल्ड की सेकंड नंबर की खिलाड़ी हैं। 30% लोगों ने सिर्फ सही आंसर दिया। ये बैंकॉक की वर्ल्ड की नंबर 2 की खिलाड़ी हैं, इनका नाम है एन सी योंग। इन्होंने किसको हराया है? इन्होंने चाइना के हे बिंगजियाओ, हे बिंगजियाओ को बैडमिंटन का जो थाईलैंड में ओपन हुआ है विमेन सिंगल, उसमें हराया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। दुर्लभ रोग नीति को लागू करने के लिए किस संस्था ने एक समिति का गठन किया है? ये क्वेश्चन भी हमने पहले किया हुआ है। This question also we have done in the earlier sessions. Which institution has set up a committee to implement the rare disease, rare diseases policy? The correct answer is Delhi High Court. Delhi High Court ने रिसेंटली एक कमेटी का गठन किया है जो रेयर डिजीज पॉलिसी से रिलेटेड डिसीजन लेगी। The correct answer is B.
ये क्वेश्चन कर चुके हैं हम लोग दोस्त, पांच प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इस क्वेश्चन में वो आपको छल सकता है, इस क्वेश्चन में वो आपको घुमा सकता है। कैसे घुमा सकता है? अब ज्यादातर लोग क्या सोचेंगे, रेयर डिजीज है तो ministry of health and family welfare होगा, घुमा सकता है क्वेश्चन में। काफी लोग इसका गलत आंसर देंगे, बट सही आंसर है दिल्ली हाई कोर्ट। देखो कैसे हाई कोर्ट कैसे स्वास्थ्य के ऊपर दे रहा है, तो मैं आपको बताऊं, कोई भी कोर्ट, चाहे वो हाई कोर्ट हो चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, जब किसी भी राज्य की सरकार किसी इंपॉर्टेंट मुद्दे को नजरअंदाज करती है और मान लो किसी ने जाके एक रिट पिटीशन डाल दी कोर्ट में जाके कि भैया ऐसा ऐसा गड़बड़ हो रहा है, देखो क्या करें, तो जब भी कभी सरकार अपने रास्ते से इधर उधर डेविएट होगी तो कोर्ट के पास ये अधिकार होता है, ये अथॉरिटी होती है कि वो सरकार को रास्ता दिखा सकता है, चाहे वो हाई कोर्ट हो चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने हाल ही में देशभक्ति विधेयक पारित किया जो चुनाव से पहले सरकार की आलोचना पर रोक लगाता है? Which country recently pass the patriotic bill that prohibits the criticism of the government prior to the elections? Election से पहले सरकार का क्रिटिसिज्म करने के विरोध में किस देश ने रिसेंटली पैट्रियोटिक बिल, पैट्रियोटिक मतलब देशभक्ति बिल, रिसेंटली लॉन्च किया है, जारी किया है, पास किया है? The correct answer is Zimbabwe. The correct answer is Zimbabwe. B Zimbabwe. 50% लोगों ने सही आंसर दिया। ठीक है, अगर इस कानून का उल्लंघन कोई करता है तो उसको कितने साल की जेल होगी? उसको सिर्फ और सिर्फ 20 साल की जेल होगी। तो अगर आपको 20 साल के लिए जेल में जाना है तो जिम्बाब्वे जाइए और इलेक्शन से ठीक पहले क्रिटिसिज्म कर दीजिए तो आपको 20 साल की जेल हो जाएगी। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं कि तुम लोग ऐसा मत करो और तुम लोगों को याद रहे कि सर ने ऐसा कहा था, तो एग्जाम में तुम लोगों को याद रहेगा। ठीक है, ऐसा नहीं जिम्बाब्वे पहुंच गए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, 30 सेकंड के लिए। मई 2023 में किस पड़ोसी देश की वार्षिक मुद्रास्फीति दर 37.97% दर्ज की गई है? ये जानकर आपको बहुत खुशी होने वाली है। Which neighboring country recorded an annual inflation rate of 37.97% in May 2023? India में तो 7-8% ही इन्फ्लेशन हो जाता है तो हाय तौबा मच जाती, लोग छाती पीटने लगते हैं, भैया महंगाई भैया महंगाई। सोचो पाकिस्तान का क्या हाल है, सैंतीस दशमलव नौ सात, लगभग लगभग अड़तीस प्रतिशत महंगाई की दर। आप समझ सकते हो, मैं तो ये नहीं समझ पा रहा हूं ये डेटा देखने के बाद कि पाकिस्तान में लोग जिंदा कैसे हैं इतनी महंगाई होने के बाद। The correct answer is Pakistan. मैंने बता ही दिया आपको सही आंसर क्या है, पाकिस्तान। तो पाकिस्तान ऐसी चीजों में आगे है, एक फेल स्टेट है लगभग लगभग आप कह सकते हैं। छियासठ प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तीस सेकंड के लिए।
पूछ रहा है किस केंद्रीय मंत्रालय ने स्वच्छ जल से सुरक्षा अभियान रिपोर्ट जारी करी। देखो ये भी कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, इसमें आपको कुछ नहीं, दिमाग चलाना ही नहीं है, दिमाग है तो भी उसको डिब्बे में बंद कर दो ऐसे क्वेश्चंस में। यहाँ सिर्फ कॉमन सेंस चलेगा, कितना भी आपने पढ़ा हो, लेकिन अगर आप कॉमन सेंस लेकर नहीं जा रहे हो एग्जाम में तो बहुत सारे क्वेश्चंस आप गलत कर दोगे, क्योंकि यही तो वो चीज है जो हर बच्चे के पास नहीं होती। मेहनत से कॉमन सेंस नहीं आता, कॉमन सेंस या तो होता है या नहीं होता है। अब वो पूछ रहा है स्वच्छ जल से सुरक्षा अभियान रिपोर्ट, तो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ही तो ये रिपोर्ट जारी करेगी भाई, पानी से रिलेटेड। तो ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। जल जीवन मिशन के अंतर्गत ये रिपोर्ट लॉन्च करी गई है। पिचासी प्रतिशत लोगों ने देखो सही आंसर किया। जल जीवन मिशन के अंतर्गत इसको, इस रिपोर्ट को पब्लिश किया गया है, स्वच्छ जल से सुरक्षा कैंपेन रिपोर्ट। और इस रिपोर्ट के अनुसार लगभग लगभग पांच दशमलव तीन नौ लाख जो है गांव का निरीक्षण हुआ है, वहां के वाटर क्वालिटी का केमिकल को लेके, और लगभग लगभग साढ़े चार लाख गांव का बैक्टीरिया को लेके वहां के जल का निरीक्षण हुआ है। सौम्या भरद्वाज इमोशनल हो गया, ऐसा नहीं बोलते बेटा किसी भी देश के बारे में। दुश्मन को भी प्यार करो, यही तो गांधी का देश है, यही तो महात्मा बुद्ध का देश है। दुश्मन को भी सम्मान दो, वो अपने आप झुक जाएगा। चलो नया क्वेश्चन 30 सेकंड के लिए। 2023 में शंगारी ला डायलॉग की मेजबानी किस देश ने करी? देखो यहां से ही आपको पकड़ लेना चाहिए था, यहां से ही आपको पकड़ लेना चाहिए था। शंगरी ला डायलॉग 2023 में किस देश में हुआ? नाम से ही आपको पता चल रहा है कि ये कहां हुआ होगा, ये सिंगापुर में हुआ होगा। B Singapore is the correct answer, B Singapore is the correct answer. देखो मैं आपको बताऊं, जब भी आप जीवन में कोई लड़ाई लड़ोगे तो आपका जो सबसे ज्यादा कोई मदद कर सकता है वो आप खुद हो, और वो है आपका कॉमन सेंस। अगर आपके पास कॉमन सेंस है, कोई सुपर नेचुरल पावर नहीं चाहिए, कोई बहुत एक्स्ट्रा एबिलिटी नहीं चाहिए। सबके दो हाथ हैं, सबके पास एक दिमाग है, दो आंखें हैं, एक नाक है, एक मुंह है, दो कान है, दो पैर है। कोई एक्स्ट्रा एबिलिटी नहीं चाहिए, सिर्फ कॉमन सेंस अगर आप, आपके पास होगा तो आप लगभग लगभग जीवन के हर क्षेत्र में आपको सफलता किसी ना किसी रूप में मिलेगी ही मिलेगी। 29% लोगों ने सही आंसर दिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, न्याय मंत्रालय की केंद्र प्रायोजित योजनाओं के कार्यान्वयन की निगरानी के लिए किस नए पोर्टल को शुरू किया गया है? What is the name of the portal launch for the monitoring of the implementation of centrally sponsored schemes of justice ministry? इसका क्या नाम है? The correct answer is Nyaya Vikas portal. The correct answer is A, Nyaya Vikas portal. A is the correct answer.
काफी सारे बच्चों ने सही आंसर किया। और जितने भी लोग गूगल से ढूंढ कर कर रहे हो भाई पाप पड़ेगा और फायदा भी नहीं मिलेगा। उससे अच्छा है आप क्वेश्चन को पढ़ने, अपने दिमाग में बिठाने की कोशिश करो, वो आपको ज्यादा फायदा करने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व बैंक की नवीनतम वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट के अनुसार 2023 में जो वर्ल्ड की अर्थव्यवस्था है उसकी विकास दर क्या है? As per the World Bank's latest global economic prospect report, what is the growth rate of the economy in 2023? The correct answer is A 2.1%. A 2.1%. The correct answer is A 2.1%. 40% लोगों ने सही आंसर दिया, बिल्कुल सही, हम कर चुके थे। 2022 में कितना था? 2022 में 3.1% था और 2023 में कितना आया है? 2.1%, 2.1%। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। ये पूछ रहा है कि Prerna the vernacular school which has been in the news is located in which state. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, लगभग लगभग 100% संभावना है कि आपके एग्जाम में पूछा जाए, कहीं ना कहीं जरूर पूछा जाएगा। प्रेरणा द वर्नाकुलर स्कूल जो खबरों में था, ये किस राज्य से रिलेटेड है? तो मैं आपको बता दूं, हमारे वर्तमान सम्माननीय रेस्पेक्टेड प्राइम मिनिस्टर जो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं, वो जिस स्कूल से पढ़े हैं उस स्कूल को मॉडिफाई किया गया है, एक मॉडल स्कूल के रूप में उसको डेवलप किया गया है और उसको नाम दिया गया है प्रेरणा द वर्नाकुलर स्कूल। ये वही स्कूल है जहां से हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने शिक्षा ग्रहण करी है और ये कहाँ है? गुजरात में है। इससे आपको याद रहेगा। 38% लोगों ने लगभग सही आंसर दिया। गुजरात में कहां पर है? मेहसाना डिस्ट्रिक्ट। गुजरात में एक डिस्ट्रिक्ट है मेहसाना, एम से मोदी, एम से मेहसाना, याद रहेगा आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 30 सेकंड के लिए। प्रथम राष्ट्रीय प्रशिक्षण कॉन्फ्रेंस लीग किस शहर ने की है? Which city has hosted the first national training conclave? First national training conclave कहां पर हुई है? The correct answer is New Delhi. The correct answer is New Delhi. ये क्वेश्चन तो हम कर चुके हैं, क्वेश्चन क्यों लिख रहे हो कमेंट सेक्शन में? अमन सिंह, नाम अमन सिंह है और कमेंट सेक्शन में कैसी बातें लिख रहे हो बच्चों को डिस्टर्ब करने के लिए। 62%, 62%। ठीक है, ये बेसिकली किसकी ट्रेनिंग के लिए? ये ब्यूरोक्रेट्स की ट्रेनिंग के लिए है। कौन करा रहा है? Capacity building commission.
किसने होस्ट करी ये इवेंट? कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन ने। ये किसके अंतर्गत है? National programme for civil services capacity building, national programme for civil services capacity building. तो सिविल सर्विसेज में मतलब जो आईएएस अधिकारी होते हैं, आईएएस आईपीएस अधिकारी होते हैं, उनकी ट्रेनिंग के लिए है और इसका नाम है मिशन कर्मयोगी। ये आपसे मिशन कर्मयोगी के नाम से भी ये क्वेश्चन पूछ सकता है, तो आप याद रखिएगा। इसकी जो पहली ट्रेनिंग की जो कॉन्क्लेव है वो न्यू दिल्ली में हुई है और मिशन कर्मयोगी से आप इसको याद रखिएगा। Next question, world squash federation squash विश्व कप कहां आयोजित किया जाता है? Where is the world squash federation squash world cup held? What is the correct answer? The correct answer is the correct answer is B, Chennai. इससे पहले भी जब ये हुआ था वर्ल्ड स्क्वैश फेडरेशन का जो चैंपियनशिप था, इससे पहले भी चेन्नई में ही हुआ था और इस बार भी चेन्नई में ही हुआ है। The correct answer is B, Chennai. पैंतीस प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया। चलिए, इसमें लगभग इसमें आठ देशों ने पार्ट लिया है, आठ देशों ने इसमें भागीदारी करी है, जिसमें इंडिया भी है, ठीक है, हांगकांग है, जापान है, मलेशिया है, इजिप्ट है, साउथ अफ्रीका है, ऑस्ट्रेलिया है और कोलंबिया है। इसका जो लास्ट एडिशन हुआ था वो भी चेन्नई में ही हुआ था और ये चौथा एडिशन है जो फिर से चेन्नई में हो रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन तीस सेकंड के लिए। नेहरू मेमोरियल संग्रहालय एवं पुस्तकालय सोसाइटी का नया नाम क्या है? यह भी कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन था। Saurav Ghosal one legend of this game, Tarun Meena बता रहे हैं, तो भाई चेक कर लेना, मुझे इसका आइडिया नहीं है। अगर ये सही है तो ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए। सौरभ घोषाल, ठीक है, तो इसका नया नाम क्या रखा गया है? B, prime minister's museum and library society. Nehru ji का नाम हटाकर प्राइम मिनिस्टर का नाम रख दिया गया है। B is the correct answer. बानवे प्रतिशत लोगों को ये बात पता थी। चलिए बहुत अच्छा। नेक्स्ट, किस देश ने फिलिप ग्रीन को भारत में अपना नया राजदूत बनाकर नियुक्त किया है? Which country has appointed Philip Green as the new envoy ambassador to India? Envoy मतलब दूत, ambassador. Saurav Ghosal squash player correct है, निक बोल रहे हैं। तो सौरभ घोषाल का नाम इस क्वेश्चन के आगे आप लिख लीजिएगा, हो सकता है उससे कुछ क्वेश्चन बन जाए। जो बच्चे अच्छा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं उनका तो बढ़ाई करनी पड़ेगी। तो इसका दोस्तों सही आंसर है ऑस्ट्रेलिया।
ऑस्ट्रेलिया ने रिसेंटली फिलिप ग्रीन को नए एम्बेसडर, नए एनवॉय के रूप में इंडिया में घोषित किया है। 25% लोगों ने सही आंसर दिया। ऑस्ट्रेलिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उनका नाम है पेनी वोंग। पेनी वोंग ने अनाउंस किया, क्या अनाउंस किया कि जो नए एम्बेसडर होंगे इंडिया के ऑस्ट्रेलिया की तरफ से वो होंगे Philip Green as Australia's new high commissioner to India. इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? इन्होंने बैरी ओ फेरेल को रिप्लेस किया है। बैरी ओ फेरेल, बैरी ओ फेरेल। चलिए ठीक है निक बेटा, अगर आप इतना सोच पा रहे हैं बहुत बड़ी बात है। 30 सेकेंड। विश्व की पहली महिला कबड्डी लीग का मेजबान कौन सा शहर है? Which city is the host of the world's first women kabaddi league? महिलाओं की कबड्डी का जो लीग स्टार्ट हुआ है वो कहां पर उसका पहला आ, होस्ट कौन है? फर्स्ट महिला कबड्डी लीग का मेजबान कौन सा शहर है? The correct answer is Dubai. The correct answer is Dubai. B Dubai is the correct answer for this question. 31% लोगों ने सही आंसर किया है। तो जो इनॉग्रल एडिशन है इंडिया का पहला विमेन कबड्डी लीग WKL, जैसे आईपीएल होता है वैसे WKL, इसको दुबई में रिसेंटली लॉन्च किया गया है। इसमें 8 चरण होंगे, लगभग 96 प्लेयर हैं जो भारत के अलग-अलग राज्यों को रिप्रेजेंट करते हैं और इसमें जो जीतने वाली टीम है लगभग लगभग उसको 1 करोड़ रुपए दिया जाएगा, जो वहां दुबई के हिसाब से लगभग लगभग हाफ अ मिलियन दिरहम्स के आसपास है। चलिए, फीफा की घोषणा के अनुसार इंडोनेशिया किस खेल के आयोजन की मेजबानी करेगा? यह भी इंपॉर्टेंट है। According to the FIFA announcement, which sports event will be conducted by Indonesia as the host? The correct answer is under 17 World Cup. The correct answer is under 17 World Cup. 81% लोगों को ये बात पता थी, चलो बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन 30 सेकंड के लिए। ग्रीस के प्रधानमंत्री के रूप में दूसरी बार किसने शपथ ली है? Who has been sworn in as the prime minister of Greece for the second term? For the second term.
The correct answer is A. इनका नाम बड़ा इंटरेस्टिंग है, आपको याद रहेगा, केरियाकोस मित्सोतास्की, सॉरी मित्सोताकीस, मित्सोताकीस, क्यारिकोस मित्सोताकीस। ठीक है, आप अपने किसी दोस्त का ये नाम रख सकते हैं जिससे आपको याद रहे। ठीक है, ये दूसरी बार लगातार ग्रीस के प्राइम मिनिस्टर के रूप में चुने गए हैं। बानवे प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया, इसका मतलब आप लोग मेहनत कर रहे हैं। इस क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि जो आठवां वैश्विक फार्मास्यूटिकल गुणवत्ता शिखर सम्मेलन 2023 था उसकी थीम क्या थी, उसका विषय क्या था? What was the theme of the eighth Global Pharmaceutical Quality Summit in 2023? The correct answer is D. Patient centricity, new paradigm of manufacturing and quality. Patient centricity, new paradigm of manufacturing and quality. The correct answer is D. The correct answer is D. अट्ठासी प्रतिशत लोगों ने इसका सही आंसर दिया। चलिए next question, Asia university ranking 2023 में प्रदर्शित विश्वविद्यालयों की संख्या के मामले में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? Which country holds the first position in terms of number of universities featured in Asia University ranking? Asia में यूनिवर्सिटीज की रैंकिंग के लिए नंबर ऑफ यूनिवर्सिटी के हिसाब से किस देश का पहला स्थान है? पहला स्थान है जापान का, दूसरा है चाइना का और तीसरा है इंडिया का। The first number is Japan. The first number is Japan. पंद्रह दशमलव सात नौ प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया। जापान की कितनी है? लगभग लगभग 117 यूनिवर्सिटीज को रैंकिंग में शामिल किया गया है। इंडिया, सॉरी चाइना की 95 यूनिवर्सिटीज को शामिल किया गया और इंडिया जो कि तीसरे नंबर पे है, इंडिया की लगभग लगभग 75 यूनिवर्सिटीज को इसमें शामिल किया गया है। Next question, Standard and Poor S and P global ratings के अनुसार वित्तीय वर्ष 2023-24 में भारत के लिए अनुमानित खुदरा मुद्रा स्फीति क्या है? What is the projected retail inflation for India in the fiscal year 2023-2024 as per the S&P Standards and Poor Global Rating? ये एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, अमेरिकी संस्था है जो क्रेडिट रेटिंग करती है देशों की और उनके बारे में उनकी इकोनॉमी से रिलेटेड कई सारी जानकारी प्रेडिक्ट करती है। The correct answer is C, 5%. The correct answer is C, 5%. दस प्रतिशत लोगों ने सिर्फ सही आंसर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो रिवॉर्ड प्रोग्राम है वो भारत में किस संस्था के द्वारा उसको हेल्प करी जा रही है, असिस्ट किया जा रहा है? Reward program is assisted by which institution in India? The correct answer is World Bank. The correct answer is World Bank.
World Bank. The correct answer is World Bank. ये बेसिकली इस प्रोग्राम के फुल फॉर्म में आपको बता देता हूँ, इक्यासी प्रतिशत लोगों ने इसका सही आंसर दिया है। इसका जो फुल फॉर्म है वो है रिजुविनेटिंग वाटर शेड्स। रिजुविनेटिंग मतलब किसी को नया जीवन प्रदान करना, पुनर्जीवन देना। Rejuvenating watersheds for agricultural resilience. Agricultural resilience मतलब खेती को ऐसा बनाना कि वो विषम परिस्थितियों को झेल सके, through innovative development programme, through innovative development programme. Rejuvenating watersheds for agricultural resilience through innovative development reward programme. ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा असिस्ट किया जा रहा है। इसमें जो पैसा वैसा लग रहा है वर्ल्ड बैंक लगा रहा है काफ़ी कुछ, और ये 2021 से 2026 तक ये प्रोग्राम चलेगा। 2021 से 2026 तक ये प्रोग्राम चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय जैविक महोत्सव 2023 का मेजबान कौन सा शहर है? Which city is the host of the International Organic Mahotsav 2023? The correct answer is Visakhapatnam. Visakhapatnam में जो नेचुरल मेथड से जो खेती होती है उसको बहुत बढ़ावा दिया जा रहा है हाल ही में, और जो पोटेंशियल कंज्यूमर्स हैं जहां से उनको फ़ायदा हो सकता है उनको एक कॉमन प्लेटफॉर्म पे लाने के लिए इंटरनेशनल ऑर्गेनिक महोत्सव को रिसेंटली विशाखापट्टनम में होस्ट किया गया है। The correct answer is Visakhapatnam, C Visakhapatnam. सत्तर प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने पुष्टि की है कि पहली बार मंगल ग्रह से पृथ्वी पर एक एलियन सिग्नल भेजा गया है? अब आप लोग थोड़ा सा अलर्ट हो जाइए, मंगल ग्रह से एलियन ने सिग्नल भेजा है, ऐसा कौन कह रहा है? ऐसा कह रहा है ESA, European Space Agency. European Space Agency ने रिसेंटली एक सिग्नल रिकॉर्ड किया है जो, जो उसका मानना है कि किसी मंगल ग्रह से किसी एलियन ने भेजा है। तो हो सकता है हम ही लोगों का कोई बिछड़ा भाई बंधु हो, मंगल ग्रह पे चला गया हो। पंद्रह परसेंट लोगों ने सही आंसर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन तीस सेकंड के लिए, किस देश ने हेलीकॉप्टरों के लिए एशिया का पहला प्रदर्शन आधारित नेविगेशन प्रदर्शित किया है? Which country demonstrated Asia's first performance based navigation? Asia's first performance based navigation for helicopters. The correct answer is India. India का जो अपना लोकल जीपीएस है गगन, उसके, उसको यूज करते हुए जो है हेलीकॉप्टर के लिए ये व्यवस्था पहली बार इंडिया ने करी है। The correct answer is B. चौरासी प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया। गगन जिसका फुल फॉर्म है GPS aided geo augmented navigation, GPS aided geo augmented navigation is an Indian satellite based augmentation system that provides accuracy needed to rely on GPS for the flight. और ये प-, हेलीकॉप्टर के लिए पहली बार एशिया में ऐसा इंडिया ने किया है। नेक्स्ट, किस राज्य ने सूफी संत हजरत ख्वाजा बंदा नवाज गेदू, गेसु दराज के उर्स ए शरीफ कार्यक्रम की मेजबानी की? Which state hosted the Urs e Sharif event, Urs e Sharif event of the Sufi saint Hazrat Khwaja Banda Nawaz Gesu Daraz? The correct answer is Karnataka. The correct answer is Karnataka. याद रखिएगा, इसको कर्नाटक से पूछा जा सकता है। बाईस प्रतिशत लोगों ने सिर्फ सही आंसर दिया। और कर्नाटक में एक रैली होती है जिसको संडल पोजीशन भी कहा जाता है, संदल रैली कहा जाता है दरगाह के प्रीमाइसेस पर। और ये कर्नाटक में एक जगह है जिसका नाम है कला बुरागी, कला बुरागी, कला बुरागी में इसको किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं पहले, मतलब ये इंफॉर्मेशन आपको मैं पहले दे चुका हूं किसी और। तरुण मीना कह रहा है ये नाम याद किया तो बहुत कुछ, तो कई चीजें आपको याद नहीं, रिलेट करनी होती। जैसे ये नाम है तो इसमें आप कुछ चीजें रिलेट कर लो, तो आपको ये नहीं याद हो रहा है उर्स ए शरीफ, तो उर्स ए शरीफ तो आप रिलेट कर लोगे क्योंकि ये तो इवेंट का नाम है, ठीक है। अब जो सूफी संत है हजरत ख्वाजा बंदा नवाज गेसु दराज, अब ये बंदा नवाज आप याद रख सकते हो, बंदा नवाज याद रख लो, जितना आप रिलेट करने के लिए याद रख सकते हो वो याद कर लो, वो तो पूरा ही नाम पूछेगा ना एग्जाम में। ये छोटी छोटी चीजें हैं। ये पूछ रहा है किस इंडिया के इंस्टीट्यूट को बेस्ट रैंकिंग दी गई है Q five world university ranking 2024 में। The correct answer is I I T Bombay. ये हमने शायद एक दो, दो दिन पहले हमने इसको किया था। A is the correct answer. छियासठ प्रतिशत लोग इसीलिए इसका आंसर कर पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है, पूछ रहा है कि, अ, इंडिया में जो, अ, कितने इंस्टीट्यूट हैं जिनकी Q S world university ranking में जिनको शामिल किया गया है। The correct answer is 45। The correct answer is 45। बिल्कुल सही है अफरोज आलम, बहुत सही जा रहे हो तुम, अच्छा कर रहे हैं आप, मेहनत कर रहे हैं तो एग्जाम में दिखेगी।
तिरासी प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया। अमरोहा की ढोलक को रिसेंटली जीआई टैग दिया गया। अब देखो ये क्वेश्चन कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन ही नहीं है। अमरोहा की ढोलक को जीआई टैग दिया गया है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग दिया गया है। पूछ रहा है कि अमरोहा किस राज्य में है, अब ये आपको पता होना चाहिए। अमरोहा उत्तर प्रदेश में है। The correct answer is B Uttar Pradesh. The correct answer is B Uttar Pradesh. The correct answer is B Uttar Pradesh. Amroha की जो ढोलक है ये आम की, कटहल की, सत्तर प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया। ये आम की, कटहल की और टीक की लकड़ी से जो है मिलके इसको बनाया जाता है। इसमें एक अलग तरीके की अपनी यूनिक बीट होती है जो इसको नॉर्थ इंडिया का जो फोक म्यूजिक है उसमें इसको बहुत यूज किया जाता है। हो सकता है आपके घर में भी ये ढोलक रखी हो, आपको पता ही ना हो कि अमरोहा की ढोलक है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है, हाल ही में किस फुटबॉलर ने 200 अंतरराष्ट्रीय मैच का रिकॉर्ड बनाया है? Recently which footballer has made a record of playing 200 international games? The correct answer is A, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo is the correct answer. Cristiano Ronaldo ने 200 मैच खेलने का Guinness book of world record में इनका नाम शामिल कर लिया गया है। ये पहले ऐसे प्लेयर हैं जिन्होंने 200 मैच खेले हैं। लगभग लगभग 20 साल के कैरियर में इन्होंने 200 मैच खेल डाले और इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने देश का पहला आईआईटी परिसर स्थापित करने के लिए एक समझौते के ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है, वो किस देश के साथ किया है? In which country India has signed a memorandum of understanding to establish first IIT campus? IIT का जो पहला फॉरेन कैंपस है, इंडिया के बाहर जो कैंपस है, वो कहाँ एस्टैब्लिश किया जा रहा है? The correct answer is Tanzania. इसको याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। The correct answer is Tanzania, C Tanzania. सौ प्रतिशत लोगों ने, याद रखने की जरूरत ही नहीं क्योंकि आपको तो पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है, और ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं, कल या परसों हमने किया है। इन विच स्टेट, हाँ मैं इसको ऐड कर देता हूं, एक लड़के ने सही बोला। ये कौन कर रहा है? आईआईटी चेन्नई या आईआईटी मद्रास जो है इस कैंपस को एस्टैब्लिश कर रहा है। पूछा जा सकता है कौन सा आईआईटी कर रहा है, आईआईटी मद्रास कर रहा है। चलिए पूछ रहा है किस राज्य में पक्षी गणना के अनुसार पक्षियों की 205 से अधिक प्रजातियां पाई गई। ये हमने अभी शायद परसों नरसों हमने इसको डिस्कस किया था, एक दो तीन दिन पहले ही। The correct answer is Bihar.
The correct answer is Bihar. वो मुझे नहीं पता, जो चीज़ नहीं पता है उसके बारे में मैं नहीं बता सकता, वो कंफ्यूजन क्रिएट करेगा। आप अपने तक रख सकते हैं चीज़ों को। चलिए next question, which country has honored PM Modi, which country has honored PM Modi with the Grand Cross of its highest Legion of Honor? ये हमने पहले कभी किया है क्वेश्चन, ये हमने पहले कभी क्वेश्चन किया है। The correct answer is France. France का जो हाईएस्ट ऑनर है वो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को रिसेंटली उससे नवाजा गया है, प्रदान किया गया है Grand Cross of Legion of Honour. और ये भारत के पहले ऐसे प्रधानमंत्री हैं, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी, जिनको ये ऑनर दिया गया है। पूछ रहा है कि चंद्रयान तीन मिशन को जो लॉन्च किया गया था उसकी लॉन्च डेट क्या थी। चलो पिछले क्वेश्चन का है ये सी, सी सही आंसर था, सत्तावन प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया। तो चंद्रयान तीन की मिशन डेट कब थी? देखो ये तो बहुत ही सौ प्रतिशत इसके आने की संभावना है, सब पढ़ लिया, लॉन्च डेट नहीं पता वही पूछ लेगा। चौबीस जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया था। Last question, who is the director of Chandrayaan three mission? The correct answer is Ritu Karidhal. Ritu Karidhal, ये भी पूछा जा सकता है। Ritu Karidhal is the director of Chandrayaan three mission. तो मैं आपको एक बार लीडर बोर्ड दिखा देता हूँ। फर्स्ट सेकंड थर्ड कौन है। तरुण मीना के लिए ताली बजा दीजिए, अफरोज आलम के लिए निक, ये लोग अच्छे बच्चे हैं, इन्होंने मेहनत करी है। बट ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर सकते हैं, आप भी कर सकते हैं। हो सकता है आपने इतना सीरियसली ना लिया हो, एग्जाम में आप सीरियसली करेंगे। वेदिका, प्रशांत, कौशलेंद्र, अभय, श्रेष्ठ, सुनील, अमन, सयंत, सयंतनी, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, शुभम, विकास, प्रीति, आमिर, अविनाश, राजा, पंकज, आशु, प्रांजल, गणेश, बिकी, सर्वेश, अभिषेक, संगमेश्वर, कौशल, दीपिका, राकेश, रविशंकर, आयशा, रिया, जैस्मीन, प्रशांत, भरद्वाज, अरुण, साकेत, पता नहीं बड़ा डीएम भाई नाम रखा है, एनके वाई, सुधीर खालखो, विवेक, आयुष, सुशील, विवेक, मोहम्मद, लक्ष्मण, कौशल, नीलेश, नीलिमा, वीरया, अयान, क्षितिज, निशांत, अभिमनु, अनिकेत, माधवी, अखिलेश, निशांत, जॉय, बॉय, वंशराज, बंटी, चुलबुल, विश्वजीत, समद, रितेश, मीत, मीना, कितने नाम है भाई, राव, विलेन, मनीष, सौम्या, राश्री, प्रजातक, हेमंत, अरविंद, सबके नाम मैंने पढ़ दिए। तिहत्तर लोगों के नाम पढ़े। आज लास्ट क्लास थी तो मैंने कहा चलो ठीक है। तो बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सबको, एंड आई होप आप बहुत अच्छे से एग्जाम करेंगे। मेरी बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं हैं आप लोगों के लिए, एंड आई होप आप लोग बहुत अच्छे से एग्जाम में करेंगे। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, कोशिश करिएगा कि एग्ज़ाम में आप अपने टेम्परामेंट को लूज़ ना करें।
थोड़ा टाइम अच्छे से मैनेज करिएगा। मैंने एक सेशन भी इसके ऊपर लिया था किस तरीके से आप अपने दो घंटे को बेस्ट तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं, तो उसको एक बार देख लीजिएगा, हो सकता है वहाँ से आपको फ़ायदा मिले कुछ। और क्वेश्चन आंसर करते समय अपना जो टेम्परामेंट है उसको कंट्रोल रखिएगा, क्योंकि आपको गलती कम से कम करनी है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है। तो मेरी तरफ से आप सबको बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं आपके एग्जाम के लिए। आई होप आप सब अच्छे से परफॉर्म करें अपने एग्जाम में। Till then good bye, take care. But उससे पहले मैं आपको अपना पर्सनल टेलीग्राम चैनल बता देता हूँ। यहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा, आपको engineers wallah के ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा। आशुतोष सर pw के नाम से मेरा टेलीग्राम चैनल है pw में, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको मेरा पीडीएफ इस क्लास का मिल जाएगा। पूरा आशीर्वाद है बेटा, पूरा आशीर्वाद है, अच्छे से करोगे सब लोग, बहुत अच्छा करोगे, एग्जाम को फोड़ दोगे। देखो दो ही चीजें हैं युद्ध के क्षेत्र में। अर्जुन सोचो विश्व का महानतम धनुर्धर, उसके हाथ कांप रहे थे, तो भगवान कृष्ण ने उसको एक बहुत सिंपल सी बात बोली। गीता में जो बात लिखी है वो तो बहुत बड़ी है, मैं आपको बहुत शॉर्ट में बता देता हूं। भगवान कृष्ण ने अर्जुन से सिर्फ एक ही बात बोली कि युद्ध के क्षेत्र में कोई अपना नहीं, कोई पराया नहीं, कोई सगा नहीं, कोई संबंधी नहीं। युद्ध के क्षेत्र में सिर्फ दो ही चीजें होती हैं, या तो मार दो या मर जाओ, या तो मार दो या मर जाओ। और एक योद्धा के रूप में तुम्हारी जिम्मेदारी है कि अगर तुम इस युद्ध में भागी बने हो तो तुम्हें यह युद्ध जीतना ही जीतना है। तो बस यही धारणा लेकर अगर एग्जाम में जाओगे, ये कॉन्फिडेंस लेकर जाओगे कि ये युद्ध है, ये क्षेत्र, ये जीवन एक युद्ध क्षेत्र है, इसमें दो ही चीजें, या तो जीतो या हारो। अगर हारना है तो फिर उस हिसाब से चलो, और जीतना है और सिर्फ जीतने के लिए अगर खेलोगे तो आज नहीं तो कल जीतोगे ही जीतोगे। मन से निकाल ही दो कि मैं हारूंगा। तो इन्हीं शब्दों के साथ आज की इस सीरीज की लास्ट क्लास को खत्म करते हैं। अपना ध्यान रखिए, मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you so much, till then good bye, take care, all the best, stay connected. Thank you so much.